Lord Krishna Naman Lord Krishna Naman my all sweet dear student मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आज हम कुछ कहानी आपको बताएँगे। कुछ ऐसी कहानियाँ जो आपको हमारे हैबिटेट को, हमारे फॉरेस्ट को, जिन्होंने आ, अपना बलिदान देने के लिए जो तैयार हो गए, जिनके नाम से आज भी कुछ स्टोरीज बन गई कि आ, उन्होंने किस तरह से एनिमल सॉरी फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट किया। फॉरेस्ट हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं, ये हमारे लिए ग्रीन लंग्स का काम करते हैं। People have made effort to conserve forest since long time. लंबे समय से जो लोग हैं वो फॉरेस्ट को कंजर्व करना चाहते थे। Here are a few stories. पहली स्टोरी शुरू होती है 1731 में। In 1731 the king of Jodhpur ask his man, Jodhpur के जो राजा हैं वो अपने लोगों से पूछते हैं to get some wood from the forest, कि आप कुछ लकड़ी लाइए फॉर कंस्ट्रक्शन his palace, क्योंकि उनके घर का यानी कि उनके पैलेस का निर्माण होना है। But when they went to forest the local people, जब वो वहाँ पर गए तो वहाँ के जो लोकल लोग थे ऑफ बिश्नोई, जो कि कौन थे, बिश्नोई थे, did not let them to do, तो उन्होंने क्या किया, उन्हें ऐसा नहीं करने दिया। A Bishnoi womens America Devi hugged a tree, Bishnoi womens America Devi ने एक पेड़ को हग कर लिया and did not let them man cut it, तो इसे काटने नहीं दिया। The Chipko movement of Garhwal Himalaya is another example. तो पहले की स्टोरी में आपने क्या देखा कि अमेरिका देवी ने जो कि बिश्नोई फैमिली से थी, उन्होंने क्या किया था, पेड़ को हक कर लिया था। एक मतलब उन्होंने अपना सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए तैयार हो गए थे। राजा चाहता तो उसे मारने के लिए भी बोल सकता था, है ना। तो पहले से ही नेचर से लोगों में प्यार था, आपको और हमको सबको नेचर से प्यार है, इसीलिए आप हर साल हमारे लॉर्ड कृष्णा स्कूल में वृक्षारोपण करते हैं, पौधे लगाते हैं। पिछली बार भी आपने बड़े ही आ, आ, हर्ष और उल्लास के साथ बहुत सारे वृक्ष लगाए थे। The Chipko movement of Garhwal Himalaya is another example. Himalaya के गढ़वाल रीजन में एक अलग एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेगा जिसे हम कहते हैं चिपको आंदोलन। Of local women showing great courage in protecting tree. यहाँ की जो लोकल महिलाएँ हैं उन्होंने एक साहस भरा कार्य किया और पेड़ों को बचाया। The government of India in 1980 introduce the joint forest management. 1980 में भारत सरकार ने जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट को क्या किया, इंट्रोड्यूस किया for protecting and managing forest. इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करना, फॉरेस्ट को मैनेज करना होता है। The Van Mahotsav programme launch by government of India. Bharat सरकार ने वन महोत्सव प्रोग्राम लॉन्च किया to increase the forest cover of our country was initiated in July 1947। आ, उसका एक मेन रीजन ये था कि हम कैसे भी करके भारत का अधिकतर क्षेत्र वनों से आच्छादित कर दें, वनों से आच्छादित कर दें या फिर हम वनों से कवर कर दें। और ये इनिशिएट भारत सरकार को कब मिला? जुलाई 1947 में। जुलाई 1947 में ये, ये इनिशिएट भारत ने वन महोत्सव प्रोग्राम के रूप में लॉन्च किया। A massive tree plantation drive was launched in the presence of eminent personality. तो इस अ, ऐसे पौधों को जो प्लांटेशन करना था वो काफ़ी महान लोगों ने किया, जैसे कि जवाहरलाल नेहरू जो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो कि हमारे प्रेसिडेंट थे, अब्दुल कलाम आज़ाद भी एक स्वतंत्रता सेनानी थे। Since then every year during July the monsoon period sapling are planted in school, colleges and other area. तो मानसूनी रीजन में, मानसूनी समय में बहुत सारे पेड़ पौधे लगाए जाते हैं। आ, इस बार तो शायद पता नहीं अभी, आ, हो सकता है ऐसा हो, अगर होगा तो आपको बुलाया जाएगा। Okay student. Today Indian rhino has been recover from the jaw of extinction. तो यहाँ पर जो इंडियन राइनो है वो विलुप्ति की तरफ बढ़ रहे हैं और बढ़ते हुए राइनोसोर्स की विलुप्ति की तरफ बढ़ते हुए राइनोसोर्स को हमने क्या किया है, रिकवर किया है, हमने इसकी ब्रीडिंग कराई है। And increase in its number, इनका नंबर भी इंक्रीज हो गया है from an estimate one dozen to over two hundred in Kaziranga and Sundarban. तो पहले ये वन डजन के समथिंग थे और अब ये 200 से ऊपर हो गए हैं काजीरंगा और सुंदरबन में। The Asiatic lion has been protected in Gir forest. तो एशियाटिक लायन जो हैं, जो कि गिर फॉरेस्ट में है, वहाँ उन्हें प्रोटेक्ट किया गया है। Gharial and fresh water crocodile flourish after a successful capturing breeding programme. Gharial और क्रोकोडाइल को ब्रीडिंग प्रोग्राम के बाद इनकी संख्या में ग्रोथ हुई है, इनके नंबर में इंक्रीज हुआ है।
The Asiatic lion is the sub species of lion which survive today only in Gir forest in Gujarat. तो एशियाटिक लायन जो कि एक उपजाति है शेर की, शेर की ये क्या है, उपजाति है, विच सर्वाइव टुडे, जो सर्वाइव कर रही है कहाँ पर, गिरी फॉरेस्ट ऑफ गुजरात में, तो गुजरात के गिरी फॉरेस्ट में। The Asiatic lion once ranged from the Mediterranean to north east part of Indian subcontinent. Asiatic lion जो है उनकी रेंज मेडिटेरियन यानी कि नॉर्थ ईस्ट पार्ट में भी देखने को मिलती है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। और नॉर्थ ईस्ट में तो आप जानते ही हैं आपके सेवन सिस्टर आते हैं, है ना। सेवन सिस्टर के नाम जल्दी से हमें बताओ कि आपके सेवन सिस्टर कौन-कौन से हैं, और मैं आपकी हेल्प करूंगा। अरुणाचल प्रदेश से स्टार्ट हो जाओ और पूरे हमें बताओ, ठीक है स्टूडेंट।